हेलो एवरीबॉडी, ये आप देख सकते हैं किस तरह से एक बी जो होती है अकेशा ट्री से जो है नेक्टर हासिल करती है, जिसकी वजह से जो हमारे पास जो हनी होता है वर्ल्ड क्लास हनी, वो कलेक्शन उसकी होती है। ये हो गया अकेशा का फ्लावर और ये हो गई मधुमक्खी जो उससे नेक्टर हासिल करके उसको हाइव में ले जाती है, जहाँ पर वो इसको प्रोसेस करते हैं। आफ्टर दैट जब हम इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं तो एक अच्छा सा वाइट कलर का हनी हमारे पास हासिल होता है। या बारीकी से देख सकते हैं एक बी कैसे इसमें अपना नेक्टर जो है वो हासिल कर लेती है।